दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तो आज मैं आपको वशीकरण की विधी बताने जा रही हूँ वो बहुत ही साधारण विधी है सबसे अची बात तो ये है कि आपको कोई भी सामगरी नहीं लानी है ना ही आपको रसोई से कुछ लेना है ना ही आपको बजार से कुछ खरीदना है आपको एकान स्थान की चिंता करने की भी कोई जरूरत नहीं है क्योंकि सोने से पहले अपने बिस्तर में जाने के बाद पालती लगा कर बैठ जाना है और आप जिस व्यक्ति से प्रेम करते हैं उसके बारे में सोचिए कोई भी स्त्री या पुरुष हो सकता है जिसको आप पसंद करते हैं चाहे किसी को भी वश में कर सकते हैं जैसे माता पिता, बेहन भाई, बिजनस पार्टनर, गल्फरेंड इतनी दूरियां बन गई हैं जो की लाख कोशिश करने के बाद भी बात नहीं बन पा रही है संबंद तूट रहे हैं आप उस व्यक्ति से प्यार तो करते हैं लेकिन वो प्यार नहीं परवान चड़ पा रहा है नए संबंद जोड़ना चाहते हैं या किसी के साथ तूटे हुए रिष्टे फिर से जोड़ना चाहते हैं आपको उस व्यक्ति के बारे में सोचना है उस पर ध्यान रखना है तो आपको एक मंतर का जाब करना है इस विधी में जिसमंतर का जाब करना है वो बेहदी, सरल और सिद प्रचंड है जिसे हमारे गुरु जी ने बड़ी ही तपस्या से तयार किया है इस मंतर का जाब करते ही आपके सारे बिगड़े काम पल भर में बन जाएंगे ये बेहादी सरल साथ मातर तीन शब्दों का मंत्र है और ये मंत्र है ओम 333 बस इस मंत्र का जाब करना है ध्यान रहे ये विधी आपको बिल्कुल एकांत में करनी है कोई आपको देखना रहा हो अगर आपको ये विधी या ये वशिकरन करते हुई कोई देख लेता है तो ये विधी खंडित हो जाएगी दोस्तो अगर आप कहीं देश विदेश में रहते हैं या फिर किसी कारण की वज़े से आप ये कारे घर पर नहीं कर पाए हैं तो आप गुरुजी से भी इसको करवा सकते हैं आप हमें कॉल कर सकते हैं आप हमें वाटसअप कर सकते हैं हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं हम आपकी हर समस्या को सुनकर आपकी सभी समस्या का उपाए आपको बताएंगी किरप्या वशीकरण करने या करवाने से पहले गुरुजी से संपर्क जरूर करें क्योंकि वशीकरण करते वक्त किसी भी प्रकार की गलती या छोटी सी कोई चूक आपका वशीकरण गलत कर सकती है इससे आपको फायदे की जगा नुकसान हो सकता है इसलिए आप इस वशीकरण को बहुत ही सही तरीके से पूरी वीडियो को देख कर समझ कर ही करें फिलहाल के लिए इतना ही नमस्कार